Hello dear students, welcome back to organise knowledge channel. और आज की जो वीडियो है उसमें डिस्कस करेंगे worksheet number 58 for class ninth, subject social science है और ये worksheet आपके लिए फोर्थ ऑफ जनवरी 2022 के लिए शेड्यूल की गई है। आज की जो worksheet है प्यारे बच्चों, उसमें हम चैप्टर फोर क्लाइमेट को कंटिन्यू करते हुए आगे पढ़ेंगे। सो worksheet शुरू करने से पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लो ताकि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन वो समय से मिल जाए। सो, देखिए क्या दिया गया है आज की worksheet में, फैक्टर्स अफेक्टिंग क्लाइमेट। तो आज की जो worksheet है उसमें देखिए हम पढ़ेंगे कि क्लाइमेट को कौन-कौन से फैक्टर्स जो है वो अफेक्ट करते हैं। उसके साथ साथ पिछले worksheet में हमने पढ़ा था कि क्लाइमेट और वेदर में क्या डिफरेंस होता है, ठीक है। इस worksheet में हम जानेंगे कि फैक्टर्स जो है वो इंडियन क्लाइमेट को, जो इंडियन जो क्लाइमेट है उसको अफेक्ट करने वाले कौन-कौन से जो है फैक्टर्स हैं। तो दोनों ही चीज़ें हम यहाँ पर समझेंगे। सो, सबसे पहला जो फैक्टर है that affect the climate, that is a latitude. क्या है? लैटिट्यूड है। इसमें देखिए लैटिट्यूड में क्या है, on moving from equator to poles the amount of insolation decreases, hence the temperature also decreases. जब हम मूव करते हैं फ्रॉम इक्वेटर टू पोल्स, सभी बच्चे जानते हैं इक्वेटर पे जो है क्या होगा, इक्वेटर यहाँ पर सर्दी ज़्यादा होती है पोल्स पे, और इक्वेटर पे क्या होता है कि जो सूर्य की किरणें हैं वो बिल्कुल सीधी पड़ती हैं, जिसके कारण यहाँ का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा होता है। So on moving from equator to poles the amount of insolation decreases. Amount of insolation का मतलब क्या है कि सूर्य की जो गर्मी है उसमें कमी होती जाती है। तो इक्वेटर पे सूर्य की किरणें सीधी पड़ती हैं, जिसके कारण क्या होता है कि तापमान ज़्यादा रहता है। लेकिन जैसे जैसे ध्रुव की तरफ जाते हैं, पोल्स की तरफ जाते हैं, तो टेम्परेचर वो कम होता जाता है। That's why polar areas are always covered with ice. इसलिए यहाँ पे सबसे ज़्यादा जो है आइस स्नोफॉल होता रहता होता है। क्लियर, यानी आइस ही रहती है यहाँ पे। एल्टीट्यूड, एल्टीट्यूड का मतलब क्या है यहाँ पे ऊंचाई है ना। एल्टीट्यूड कैसे फैक्टर है, as one move from the surface of the earth to higher altitude the atmosphere become less dense and temperature decrease. जैसे जैसे हम ऊंचाई की तरफ जाते हैं टेम्परेचर डिक्रीज करता है और उसके साथ साथ क्या होता है कि एटमॉस्फेयर में डेंसिटी जो है एयर की वो कम हो जाती है। तो एयर की डेंसिटी कम होती जाती है और यही कारण है कि जो माउंटेनियर्स हैं, जो पहाड़ चढ़ते हैं, वो अपने साथ ऑक्सीजन सिलेंडर लेकर जाते हैं, क्योंकि ऊपर एयर की डेंसिटी कम हो जाती है और जो डेंसिटी है उसके अकॉर्डिंग ऑक्सीजन जो है वो सांस लेने में सफिशिएंट नहीं है। क्लियर। उसके बाद that's why hilly areas are cold cooler even in summer. तो ऊपर टेम्परेचर इंक्रीज डिक्रीज होता है, तो इसीलिए क्या होता है कि जो हिली एरियाज होते हैं वो गर्मी में भी ठंडे होते हैं।
थर्ड है डिस्टेंस फ्रॉम सी। तो सी जो है कैसे इफेक्ट करता है किसी भी एरिया की जो क्लाइमेट है उसको। तो देखिए as a distance from sea increases, जैसे जैसे डिस्टेंस इंक्रीज होती है सी से, हम दूर जाते हैं, moderating influence of sea breezes decreases, और जो सी की हवाएँ होती हैं, ठीक है, उनका जो इफेक्ट है वो कम होता चला जाता है। And we experience extreme weather condition, और जो टेम्परेचर है वो लगातार क्या करता है, इंक्रीज करता है। That's why the cities near sea like Mumbai experience even weather condition throughout the year. तो यही रीज़न है कि जो मुंबई जैसे शहर हैं, गोवा जैसे शहर हैं, जो समुद्र के पास रहते हैं, वहाँ पर जो क्लाइमेट है वो जो है कैसी है, वहाँ पर जो मौसम है वो एक जैसा बना रहता है। जबकि जैसे जैसे हम समुद्र से दूर जाएंगे तो जो टेम्परेचर है वो जो है क्या करेगा, गर्मियों में ज़्यादा एक्सीड करता है, ग-, सर्दियों में ज़्यादा सर्दी रहती है, जैसे दिल्ली में होता है, ठीक है। नेक्स्ट है pressure and wind system. The pressure and wind system of an area depends upon the latitude and altitude of that place. तो कहीं का भी प्रेशर जो है, अ, प्रेशर एंड विंड सिस्टम वो डिपेंड करता है वहाँ, अ, उस, अ, जो भी एरिया है उसका कितनी जो है वो ऊंचाई पर है, ठीक है। अ, higher the temperature lower will be the pressure, जितना ज़्यादा टेम्परेचर होता है उतना ही प्रेशर जो है वहाँ पर लो रहेगा। नेक्स्ट है ocean currents. Along with onshore wind warm and or cold ocean current flowing past the coastal area affect the climate of that area with warm and cold climate. इसमें क्या है कि जो, अ, अ, ऑनशोर, अ, ओशन करंट्स होते हैं, समुंदर के पास जो पवनें चलती हैं, क्लियर, वो भी क्या करती हैं, वहाँ पर बहने वाली जो गर्म है ठंडी है, जो, अ, आप कह सकते हो कि महासागर की जो धाराएं हैं, अ, ठीक है, तो वो भी इफ़ेक्ट करती हैं उस क्षेत्र की जो क्लाइमेट है उसको, ठीक है। नेक्स्ट देखिए रिलीफ फीचर्स। रिलीफ फीचर्स, अ, क्या है, जैसे माउंटेन, प्लेटू, प्लेन्स हैं। तो high mountain act as barrier for cold और hot wind and also cause precipitation if they are high enough and lie in the, uh, rain bearing winds. तो जो रिलीफ फीचर्स हैं, लाइक हम माउंटेन्स की बात करें, प्लेटू की बात करें, वो भी अफेक्ट करते हैं। और अगर हम एग्जांपल लें तो इंडिया में जो, अ, हिमालय है वो बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट करता है इस चीज़ को, ठीक है। वो आने वाली जो, अ, पवनें हैं उनको क्या करता है, कर जो एयर करंट्स हैं उनको रोकता है, बारिश करवाता है। मानसून, अ, जो आती हैं वो हिमालय के कारण आती हैं और बहुत ज़्यादा आप कह सकते हो कि ठंडी लहरों को भी ये क्या करता है, रोकता है, जिससे कि टेम्परेचर इतना ज़्यादा इंडिया में एक्सीड नहीं करता सर्दियों में, और ना गर्मियों में बहुत ज़्यादा गर्मी होती है, ठीक है, कंपेरेटिवली।
तो नेक्स्ट देखिए, अब हम बात करेंगे factors affecting Indian climate. Indian climate में सबसे पहला फैक्टर है लैटिट्यूड का। As Tropic of Cancer passes through the middle of the country, so its climate has characteristic of both tropical and subtropical climate. जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है वो कंट्री के मिडल से पास होती है, जिसके कारण यहाँ पर ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल दोनों ही तरह की क्लाइमेट देखने को मिलती है। नेक्स्ट है altitude. India has mountains to the north with an average height of six thousand metre. India के नॉर्थ में जो है क्या है, माउंटेन्स हैं जिनकी एवरेज हाइट सिक्स थाउजेंड मीटर है। And Himalaya prevent the cold winds from the Central Asia from entering the subcontinent. ठीक है, तो हिमालय क्या करता है, सेंट्रल एशिया से जो है जो हवाएँ आती हैं, ठंडी हवाएँ, उनको रोकता है। And because of these mountains Indian subcontinent experience milder winter as compare to Central Asia, जिसके कारण यहाँ पर हल्की सर्दियाँ जो है वो होती हैं। क्लियर, जबकि जो सेंट्रल एशिया है वहाँ पर बहुत ज़्यादा ठंड जो है वो रहती है। तो ये रोल है एक तरह से किसका, हिमालय का। नेक्स्ट है pressure and wind system. So the pressure and wind system, wind condition over India are unique. During winter there is high pressure area in north of the Himalaya. तो हाई प्रेशर एरिया रहता है हिमालय के नॉर्थ में। And cold dry winds blow from this region to the low pressure area over the ocean to the south. और देखिए जहाँ पर ज़्यादा प्रेशर होगा एयर का, उस वो जो एयर है वो फ्लो करेगी उस तरफ जहाँ पर कम प्रेशर है, जिससे कि जो पवनें हैं, हवाएँ हैं, वो बनती हैं, वो चलती हैं, एयर करंट्स बनती हैं। And this causes a complete reversal of the direction of wind from southern Indian Ocean to Indian subcontinental, known as south west monsoon wind. और क्या होता है ना कि सर्दियों में तो उत्तर, आप कह सकते हो नॉर्थ में जो प्रेशर का एरिया है वो कम होता है। क्लियर, तो जो हवाएँ हैं वो उस तरफ जा उस तरफ जाती हैं। लेकिन गर्मियों में क्या होता है कि एक अगर हम बात करें तो उस तरफ कम एरिया, कम प्रेशर वाला जो एरिया है वो डेवलप हो जाता है। क्लियर, और उससे जो हवाएँ हैं, जो पवन है, उनकी डायरेक्शन बिल्कुल ऑपोजिट हो जाती है, जिसके कारण क्या होता है, और इन्हीं को क्या कहा जाता है, इन्हीं को मानसून जो है कहा जाता है, एयर करंट्स कहा जाता है, जिनके कारण इंडिया में क्या होता है, बारिश होती है। क्लियर, क्या होगा, दीज और इन विंड्स को कहा जाता है monsoon winds, and these winds cause wide spread rainfall over mainland of India. इन्हीं से क्या होता है, बारिश होती है। तो आप देख सकते हो ये मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। In summer low pressure and area develop over north north west India. ठीक है, और उससे क्या होता है, समर में low pressure area north west India में डेवलप हो जाता है, और जिससे कि कंप्लीट रिवर्सल होता है डायरेक्शन ऑफ विंड का from southern Indian Ocean to Indian subcontinent.
तो ये जो रिवर्सल होता है इन्हीं को हम मानसून विंड्स कहते हैं। नेक्स्ट देखिए जेट स्ट्रीम। जेट स्ट्रीम क्या है? Jet stream is a narrow belt of wind, mostly westerly winds in high altitude, approximately over 27 degree to 30 degree north latitude. तो जो जेट है, देखिए जो आ, हमारे पास एटमॉस्फेयर है उसमें अलग अलग लेयर्स हैं और 1200 मीटर से ज़्यादा ऊंचाई पर क्या होता है कि एक ऐसी आप कह सकते हो कि तेज़ गति से चलने वाली हवाएँ हैं वहाँ पर, जिनको हम क्या कहा जाता है, जिनको जेट स्ट्रीम कहा जाता है। और ये लगभग 27 टू 30 डिग्री नॉर्थ लैटिट्यूड के लगभग बीच में जो है ये क्या करती हैं, जेट स्ट्रीम जो है वो बहती हैं। They are therefore known as sub tropical westerly jet stream. इनको क्या कहा जाता है, सब ट्रॉपिकल वेस्टर्ली जेट स्ट्रीम कहा जाता है। The western cyclonic disturbance experience in the north, north में जो साइक्लोन्स आते हैं, ठीक है, वो जो है आते हैं। And north western part of the country in winter by are brought by this westerly flow. And easterly jet stream blow over peninsular India approximately over 14 degree north during the summer month. ठीक है, और इस तरह से गर्मियों के महीनों में क्या होता है कि जो इंडियन सब पेनिनसुलर इंडिया है वहाँ पे एक पूर्वी जो आप कह सकते हो कि जो ईस्टर्न जेट है वो इन मंथ्स में क्या करता है, एक धारा जो है वो यहाँ पर बहती है। अब आपको क्वेश्चंस दिए गए हैं जिनके आंसर हम करेंगे। फोर क्वेश्चन है। क्वेश्चन फर्स्ट है, how does distance from the sea affect the climate of a place. किस तरह से सी जो है किसी भी प्लेस की क्लाइमेट को इफेक्ट करता है। Explain by giving example of location of Delhi and Goa. So the seas are helpful in keeping the temperature even. जो सीज हैं वो टेम्परेचर को इवन रखने में हेल्प करते हैं। As the distance from the sea increases the effect of ocean winds decreases and the temperature increases. जैसे डिस्टेंस इंक्रीज करती है सी से, effect of ocean winds decrease करती है, टेम्परेचर इंक्रीज करता है। Goa is near the sea due to which it experience similar weather condition throughout the year, and cities like Delhi which are far from the sea experience extreme summer and winter weather condition. Delhi में दूर होता है समुद्र से तो ज़्यादा गर्मी ज़्यादा सर्दी सर्दी अनुभव की जाती है। क्वेश्चन नंबर टू है, name the factors affecting climate of India. तो latitude, height, air pressure and wind system, jet streams, these are the factors. Which wind bring rain in India during summer? तो कौन सी जो जो है विंड है, दैट इज मानसून। ठीक है। Next question number four, write about the significance of Himalayas for favourable climatic condition in India. तो आपको हिमालय का सिग्निफिकेंस बताना है। So it block the summer monsoon winds coming from the Arabian Sea and the Bay of Bengal causing heavy rainfall in India. तो इससे हैवी रेनफॉल होता है।
सेकेंड है the Himalaya mountain protect India from the cold winds coming from the Siberia and China. China और साइबेरिया से जो कोल्ड विंड्स आते हैं उनसे इंडिया को प्रोटेक्ट करता है। Thus maintaining a sub tropical climate in the North India. और इस तरह से ये नॉर्थ इंडिया में सब ट्रॉपिकल क्लाइमेट वो बनी रहती है। तो ये थी आपकी आज की Sst की worksheet. आई होप सभी बच्चों को क्लियर है। एंड अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। So thanks for watching, have a nice day.